नमस्कार, स्वागत है आपका Mahua Khabar में। मैं हूं उर्वशी सिंह आपके साथ। रुक करते हैं आज की खास खबरों की ओर। पहली खबर आ रही है उत्तर प्रदेश से, जहां sultanpur ज्वेलरी शॉप डकैती कांड में शामिल एक और बदमाश को पुलिस ने एनकाउंटर में ढेर कर दिया है। पुलिस के एक अधिकारी ने इसमें जानकारी दी है कि एसटीएफ लखनऊ की टीम का उन्नाव के अचलगंज में दो बदमाशों के साथ मुठभेड़ हुई थी। मुठभेड़ में एक बदमाश घायल हो गया, वहीं दूसरा फरार चल रहा है। पुलिस ने घायल बदमाश को तत्काल अस्पताल में भर्ती कराया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया है। मृतक का नाम अनुज प्रताप सिंह है। देखें इस रिपोर्ट में।
उत्तर प्रदेश के sultanpur में 28 अगस्त को बदमाशों ने एक ज्वेलरी शॉप को लूट लिया था। वारदात में शामिल एक बदमाश मंगेश यादव को पुलिस ने पहले ही एनकाउंटर में ढेर कर दिया था। आपको बता दें कि पुलिस ने डकैती में शामिल सभी बदमाशों पर एक एक लाख रुपए का इनाम रखा था। मंगेश यादव के बाद अब एक और बदमाश का एनकाउंटर कर दिया गया है। एनकाउंटर में ढेर बदमाश का नाम अनुज प्रताप सिंह है और एक अधिकारी ने बताया कि पुलिस को सूचना मिली थी कि sultanpur ज्वेलरी शॉप डकैती कांड में शामिल कुछ बदमाश अचलगंज में घूम रहे हैं। इसके बाद एसटीएफ की टीम तत्काल मौके पर पहुंची। पुलिस को देखते ही दोनों बदमाश भागने लगे। इसके बाद छिपकर पुलिसकर्मियों पर फायरिंग करने लगे। ऐसे में पुलिसकर्मियों को भी जवाबी कार्रवाई करनी पड़ी। मुठभेड़ के दौरान अनुज प्रताप सिंह को गोली लगने से वो घायल हो गया। इसके बाद उसे अस्पताल ले जाया गया, वहां उसकी मौत हो गई। उसका दूसरा साथी मौके से फरार हो गया और पुलिस उसकी तलाश में जुटी है। अनुज प्रताप सिंह अमेठी के जानपुर गांव का रहने वाला है। पुलिस ने अनुज के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा। एसपी दीपक भूकर ने बताया कि अनुज प्रताप सिंह के ऊपर 1 लाख रुपए का इनाम था। मौके से 2 पिस्टल, 1 कारतूस और 7 खोखे के साथ एक बैग मिला है, जिसमें 4 किलो चांदी रखा था। इसके अलावा एक बाइक भी बरामद हुई है। ब्यूरो रिपोर्ट, Mahua Khabar.
चिराग पासवान के नेतृत्व वाली लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास ने बीते दिन एक बड़ा ऐलान किया। पार्टी ने कहा कि एलजेपी 2025 में होने वाले बिहार विधानसभा चुनाव एनडीए के बैनर के तले और सीएम नीतीश कुमार के साथ लड़ेगी। लोकसभा चुनाव में गठबंधन ने एलजेपी को 5 सीटें दी थी, जिन सभी सीटों पर पार्टी ने जीत हासिल की थी। देखें इस रिपोर्ट में।
केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान के नेतृत्व वाली जनशक्ति पार्टी ने बीते दिन बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर बड़ा ऐलान कर दिया है। पार्टी ने कहा कि लोक जनशक्ति पार्टी बिहार के 2025 में होने वाले विधानसभा चुनाव एनडीए के बैनर तले और सीएम नीतीश कुमार के नेतृत्व में लड़ेगी। पार्टी ने इस संबंध में राज्य की संसदीय बोर्ड की मीटिंग में एक प्रस्ताव पारित किया। साथ ही पार्टी ने इस बात पर भी प्रस्ताव पारित किया कि अगले चुनाव के दौरान उम्मीदवार तय करते समय उन कार्यकर्ताओं को प्राथमिकता दी जाएगी जो पार्टी के लिए प्रतिबद्ध रहते हैं और पार्टी के लिए काम में जुटे रहते हैं।
पार्टी के राज्य संसदीय बोर्ड के चीफ हुलास पांड्या ने इस बैठक में कार्यकर्ताओं को संबोधित किया। हुलास पांड्या ने कहा कि हमारे लीडर और केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान ने पहले ही ये बात साफ कर दी कि हमें अपने वरिष्ठ नेता रामविलास पासवान जी के अधूरे सपने को पूरा करना है। उन्होंने हाल ही में हुए लोकसभा चुनाव का जिक्र करते हुए कहा कि हमारी पार्टी ने चिराग पासवान के नेतृत्व में लोकसभा चुनाव में एनडीए की दी हुई पांचों सीटों पर बिहार में बाजी मारी। इसी के साथ उनका स्ट्राइक रेट 100 प्रतिशत है। हुलास पांड्या ने कहा कि चिराग पासवान ये बात भी कह चुके हैं कि साल 2025 का बिहार विधानसभा चुनाव हम एनडीए के साथ और नीतीश कुमार के नेतृत्व में लड़ेंगे। साथ ही हम इस बात को सुनिश्चित करेंगे कि हमारा ये गठबंधन भारी बहुमत के साथ जीत हासिल करे। ब्यूरो रिपोर्ट, महुआ खबर।
पीएम मोदी ने अमेरिकी दौरे के दौरान यूएस के साथ खास डील की है। अमेरिका की स्पेस फोर्स भारत के सेमीकंडक्टर प्लांट लगाएगी। इसमें बने सेमीकंडक्टर प्लांट का इस्तेमाल भारत और अमेरिका की आर्म्ड फोर्स करेंगी। अमेरिका और भारत की ये डील सुरक्षा और समृद्धि के लिए बहुत बड़ी डील के तौर पर देखी जा रही है। देखिए इस रिपोर्ट में।
Noida में बन रहे जेवर एयरपोर्ट के पास जल्द ही इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स का हब बनाने की पूरी तैयारी कर ली गई है। एयरपोर्ट के पास ही बहुत जल्द इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स का हब बनकर तैयार होगा। इसमें करीब देश विदेश की कई कंपनियां निवेश करेंगी। पीएम मोदी ने अमेरिकी दौरे के दौरान यूपी के Noida में दुनिया का पहला सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन प्लांट बनाने की डील अमेरिका के साथ फाइनल की है। अमेरिका के साथ एक अभूतपूर्व समझौते के तहत भारत को अपना पहला राष्ट्रीय सुरक्षा सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन प्लांट मिलने वाला है, जो अमेरिकी सशस्त्र बलों, उसकी सहयोगी सेनाओं और भारतीय सुरक्षा बलों को चिप्स की आपूर्ति करेगा। यह फैब्रिकेशन प्लांट भारत में 2025 तक स्थापित किया जाएगा, जिसे शक्ति नाम दिया जाएगा। सैन्य सुरक्षा के लिहाज से भारत अमेरिका के बीच हुई यह डील काफी अहम मानी जा रही है। भारत में अभी ऐसी कई और इकाइयां स्थापित की जानी हैं। अमेरिका भारत में अपने प्लांट लगाने को हरी झंडी दे चुका है। इस चिप के निर्माण से भारत की सैन्य सुरक्षा की ताकत कई गुना बढ़ जाएगी। राष्ट्रीय सुरक्षा और समृद्धि के लिए यह डील काफी बड़ी और जरूरी है। पीएम मोदी लगातार देश में सेमीकंडक्टर चिप के उत्पादन को बढ़ावा दे रहे हैं, ताकि भारत की बनी चिप पूरी दुनिया में दिखे। ब्यूरो रिपोर्ट, महुआ खबर।
राजधानी दिल्ली के मुख्यमंत्री आतिशी ने सीएम पद की कमान संभाल ली है। आज सीएम आतिशी पहली बार दिल्ली सचिवालय पहुंची, लेकिन वो अरविंद केजरीवाल की कुर्सी पर नहीं बैठी। सीएम आतिशी सचिवालय अपनी कुर्सी को लेकर पहुंची थी। उन्होंने कहा कि जब तक अरविंद केजरीवाल फिर से चुनाव जीतकर सीएम नहीं बन जाते हैं, तब तक वो सीएम की कुर्सी पर नहीं बैठेंगी। देखिए इस रिपोर्ट में।
दिल्ली की मुख्यमंत्री आतिशी ने सीएम पद की कमान संभाल ली है। सीएम आतिशी आज पहली बार दिल्ली सचिवालय पहुंची, लेकिन सीएम आतिशी अरविंद केजरीवाल की कुर्सी पर नहीं बैठी। सीएम आतिशी सचिवालय अपनी एक कुर्सी लेकर पहुंची और वो उसी कुर्सी पर बैठी जो कि सफेद रंग की है। उनकी कुर्सी के साथ ही अरविंद केजरीवाल की लाल रंग की कुर्सी भी रखी हुई है। सीएम आतिशी ने कहा, आज मैंने दिल्ली के मुख्यमंत्री का कार्यभार संभाल लिया है। आज मेरे मन की वैसी ही व्यथा है जो कि भरत की थी। जिस तरह से भरत जी ने भगवान श्री राम के खड़ाऊ रखकर काम किया, वैसे ही मैं अगले चार महीने मुख्यमंत्री का पद संभालूंगी। आतिशी ने आगे कहा, अपने भरोसे के साथ, विश्वास के साथ हम एक बार फिर से अरविंद केजरीवाल जी को इस कुर्सी पर बैठाएंगे और तब तक यह कुर्सी इसी कमरे में रहेगी। ब्यूरो रिपोर्ट, Mahua Khabar.
सुप्रीम कोर्ट ने चाइल्ड पोर्नोग्राफी पर बड़ा फैसला सुनाया है। शीर्ष अदालत ने कहा है कि चाइल्ड पोर्नोग्राफी को डाउनलोड करना या फिर देखना पीओसीएसओ अधिनियम के तहत अपराध है। CJI DY Chandrachud, justice JB Pardiwala और जस्टिस मनोज मिश्रा की पीठ ने यह फैसला सुनाया है। याचिका में मद्रास हाईकोर्ट के फैसले को चुनौती दी गई थी, जिसमें कहा गया था कि केवल पोर्नोग्राफी डाउनलोड करना और देखना पीओसीएसओ अधिनियम और सूचना प्रौद्योगिकी कानून के तहत अपराध नहीं है। देखिए इस रिपोर्ट।
सुप्रीम कोर्ट ने चाइल्ड पोर्नोग्राफी पर बड़ा फैसला सुनाया है। शीर्ष अदालत ने कहा कि चाइल्ड पोर्नोग्राफी को डाउनलोड करना या देखना पॉक्सो अधिनियम के तहत अपराध है। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने मद्रास हाई कोर्ट के आदेश को पलट दिया, जिसमें कहा गया था कि यह अपराध नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि चाइल्ड पोर्नोग्राफी की जगह child sexual exploitative and abusive material शब्द का इस्तेमाल किया जाए। केंद्र सरकार अध्यादेश लाकर इसमें बदलाव करे। अदालतें भी चाइल्ड पोर्नोग्राफी शब्द का इस्तेमाल न करें। आपको बता दें कि मद्रास हाई कोर्ट ने इसी साल जनवरी में पॉक्सो एक्ट के एक आरोपी के खिलाफ केस को रद्द कर दिया था। हाई कोर्ट ने कहा था कि अपनी डिवाइस पर चाइल्ड पोर्नोग्राफी देखना या डाउनलोड करना अपराध के दायरे में नहीं आता है। कोर्ट ने यह टिप्पणी 28 साल के एक शख्स के खिलाफ चल रहे केस पर सुनवाई के दौरान की थी। ब्यूरो रिपोर्ट, Mahua Khabar.
अभी के लिए फिलहाल इतना ही। जल्द वापस आएंगे तमाम खास खबरों के साथ। देखते रहिए Mahua Khabar.